Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज की रेसिपी है Aloo Palak ki Sabzi Recipe. इसके लिए हमने सबसे पहले तो जीरा सुनहरा होने तक पकाना है ऑयल में, और इसके बाद हम डालेंगे Lahsun, और Lahsun को भी यहाँ पे हम सुनहरा होने तक पकाएंगे। और आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे Lahsun लगभग में सुनहरा होने लग गया है। और जब हमारा Lahsun अच्छे से सुनहरा हो गया है, अब इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे Pyaz। Pyaz को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको भी सुनहरा होने तक पकाएंगे। और इसमें हम पीसी हुई Palak डालेंगे। और आपको याद रखना है कि आप जब भी आप पिसी हुई आप Palak की सब्ज़ी बनाते हैं तो आप उसको कभी बॉईल करके Palak को ना पकाएं, पका के मत पीसें, क्योंकि बॉईल करके आप जब उसका पानी निकाल देते हैं तो उसके साथ उसमें जो आयरन प्रोटीन होता है वो भी निकल जाता है। इसलिए आपको ऐसे Palak के पत्तों को पीस लेना है, फिर इसमें डालना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि हमारा Pyaz थोड़ा-थोड़ा इसको हिलाएंगे ताकि ये अच्छी तरीके से पक जाए पूरा, कहीं पे भी ये कच्चा ना रहे। और आप यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे Pyaz और Lahsun अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब इसमें हम बॉईल किया हुआ Aloo डालेंगे। Aloo को हमने पहले से ही बॉईल किया हुआ है।
और इसको आलू को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। आप यहाँ पे आलू को जितना अच्छे से फ्राई करेंगे, आपकी सब्ज़ी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। यहाँ पे हमें लेना है टेस्ट अनुसार नमक। इसके बाद हम लेंगे यहाँ पे पहले इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। आपको अच्छे से चलाते रहना है ताकि आलू कढ़ाई में लगे ना। और आलू को हम काफ़ी अच्छे से फ्राई करेंगे। यहाँ पे हल्दी पाउडर लेंगे। यहाँ पे हमें लगभग एक चम्मच हल्दी पाउडर लेनी है और और तीखा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पे हमने आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया और एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और अगर आपने मेरा चैनल, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है आलू और इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आना शुरू हो गई है। काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है, इसकी खुशबू से भूख और ज़्यादा बढ़ रही है। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे और टमाटर को भी अच्छे से पकने देंगे इसमें। ये सब्ज़ी जितनी टेस्टी है उतनी हेल्दी भी है। यहाँ पे टमाटर को हमने आलू के बीच में इसलिए कर दिया ताकि टमाटर जल्दी से पक जाए। और आप देख सकते हैं यहाँ पे टमाटर अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है, पक चुका है। और इसके बाद अब हम डालेंगे इसमें पिसा हुआ पालक। पालक को भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इसको 10 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे।
और आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी Aloo Palak ki Sabzi Recipe कैसी लगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। अब मिलते हैं।